सुंदरकांड पे।
हम्म।
Sundarkand Ka Path Kyun Karna Zaruri Hai?
सुंदरकांड जो है वो रामचरितमानस का एक हिस्सा है, जिस हिस्से में सुंदरकांड में वो वो चीज़ें बताई गई जहाँ पर हनुमान जी को अपनी शक्तियों के साथ जो है वो जुड़ता हुआ बताया गया।
हम्म।
हम सब जानते हैं कि एक ऐसा समय था जिस वक्त हनुमान जी सूर्य को निगलने चल पड़े थे और फिर उन्हें श्राप मिला था कि तुम अपनी शक्तियों को तब तक के लिए भूल जाओगे जब तक तुम्हें कोई इसका एहसास नहीं करवाएगा। तो फिर एक ऐसा समय आता है जिस वक्त माँ जो हैं वो लंका में हैं और हनुमान जी जो हैं वो समुद्र के इस पार हैं और वहाँ पर उनकी ज़िंदगी में जामवंत जुड़ते हैं।
हम्म।
तो जामवंत उन्हें उनकी शक्तियों का एहसास कराते हैं, क्योंकि बहुत सारे वानरों से पूछा गया कौन जाएगा, कौन जाएगा, कौन जाएगा। तो हनुमान जी को जामवंत जी उनकी सिद्धियों का, यानी कि उनकी, अ, जो अंदर की एनर्जीज हैं उनको अपना होने का एहसास जो है वो करवाते हैं। तो सुंदरकांड जब भी कोई व्यक्ति पढ़ता है तो लाइफ में ना हम परम जी ऐसी सिचुएशंस आती हैं जहां हम अपनी क्षमताओं पे ही डाउट करना शुरू कर देते हैं। कभी-कभी सेल्फ डाउट जो है आज हो जाता है। जैसे कि हम यूथ की बात कर रहे थे, बच्चों की बात कर रहे थे, मान लीजिए एक बार किसी को कोई ऑब्स्टेकल भी लग गया, पेपर में क्लियर नहीं हो पाया, या जॉब नहीं पहली बार लग पाई, या बिजनेस पहला कोई वेंचर शुरू किया नहीं लग पाया, पर इसका मतलब ये नहीं है कि हम अपनी लाइफ में पीछे हट जाएं।
हम्म।
तो सुंदरकांड क्या करता है कि आपको आपकी लाइफ में आपकी स्ट्रेंथ के साथ जोड़ता है, यानी कि कोई भी सिचुएशन ऐसी नहीं है जो आपसे ज़्यादा विशाल है।
हम्म।
तो हनुमान जी क्या वो जो सुंदरकांड है जिसमें सात अध्याय हैं रामचरितमानस में और पांचवा अध्याय जो है पूरा सुंदरकांड के ऊपर है। तो ये Sundarkand Ka Path अगर कोई व्यक्ति को लाइफ में ऐसा लगता है कि वो लाइफ में, आ, कहीं हारता हुआ खुद को महसूस कर रहा है, या कभी उसको ऐसा लगता है कि ये मेरे बस की बात नहीं है, तो जब वो सुंदरकांड को पढ़ना शुरू करता है तो लाइफ के हर सिचुएशन को फेस करता है।
बजरंग बाण, बजरंग बाण पे कितना पावरफुल है, क्या पावर है?
हाँ जी हाँ।